नमस्कार दोस्तों, Legal Gurukul में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, जहां मिलती है आपको सही लीगल नॉलेज और सही लीगल एडवाइस। दोस्तों, जैसा कि हमारे देश में Senior Citizen के वेलफेयर और मेंटेनेंस के लिए अलग से कानून बनाया गया है, Senior Citizen एक्ट बनाया गया है, ठीक उसी तरह से हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और स्टेट गवर्नमेंट्स भी हमारे Senior Citizen के लिए टाइम टाइम पर बहुत सारी स्कीम्स और बहुत सारे बेनिफिशियल अनाउंसमेंट करती रहती हैं। ऐसे में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा Senior Citizen card लॉन्च किया गया है, लेकिन दोस्तों इसके बारे में अभी भी बहुत सारे लोगों को जानकारी नहीं है, कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है। दोस्तों, इस वीडियो में हमारा मकसद होगा कि हम Senior Citizen card के बारे में बात करें, उसकी क्या एलिजिबिलिटी है, कार्ड को बनाने के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, इसका एप्लीकेशन प्रोसीजर क्या है, और अगर आप Senior Citizen card होल्डर हैं या अपना Senior Citizen card बना लेते हैं तो आपको इसके क्या-क्या बेनिफिट्स मिलेंगे। इसलिए वीडियो को आपने अंत तक जरूर देखना है और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दीजिए। इन केस आपकी कोई भी लीगल समस्या है, कोई भी लीगल प्रॉब्लम है तो वो आप मुझे भेज सकते हैं। यदि आप मुझसे अर्जेंटली बात करना चाहते हैं, अपने मैटर को, अपने केस को डिस्कस करना चाहते हैं तो आप Callme4 ऐप का इस्तेमाल कर सकते हैं या ईमेल से भी मुझसे वन टू वन सेशन की अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वापस अपने टॉपिक के ऊपर चलते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि Senior Citizen card की एलिजिबिलिटी क्या है। देखिए, यदि आपकी उम्र 60 साल से अधिक है और आप भारत के नागरिक हैं तो आप Senior Citizen card के लिए एलिजिबल हैं। लेकिन दोस्तों याद रहे कि अगर आपका स्टेटस एनआरआई है तो आप इस कार्ड के लिए एलिजिबल नहीं होंगे, आपको ये कार्ड नहीं इशू किया जाएगा। दोस्तों, Senior Citizen card state level और नेशनल लेवल दोनों पर बनता है। यदि आप स्टेट लेवल पर Senior Citizen card बनवाना चाहते हैं तो ऐसे में आपके पास उस स्टेट का डोमिसाइल होना चाहिए या स्टेट का रेजिडेंस प्रूफ होना चाहिए। दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि यदि आपके पास Senior Citizen card है तो उसके क्या-क्या बेनिफिट्स आपको मिलेंगे। देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं ट्रैवल बेनिफिट्स के बारे में। दोस्तों, यदि आप Senior Citizen हैं और आपके पास Senior Citizen card है तो ऐसे में आईआरसीटीसी में आपको 40 से 50% तक का कंसेशन मिलता है। लेकिन ध्यान रहे कि अगर आप अपना टिकट तत्काल में बुक कराते हैं तो आपको ये कंसेशन नहीं दिया जाएगा।
दोस्तों, यदि हम स्टेट ट्रांसपोर्ट की बात करें तो ऐसे में बहुत सारे स्टेट्स के द्वारा भी Senior Citizen को बस और ट्रेन की ट्रैवलिंग पर कंसेशन दिए जाते हैं और ये कंसेशन अप टू 50 परसेंट तक हो सकता है। दोस्तों, इसके बाद हम बात करते हैं कि Senior Citizen card होल्डर को कौन कौन से मॉनेटरी बेनिफिट दिए जाएंगे। दोस्तों, मॉनेटरी बेनिफिट में सबसे पहला बेनिफिट है डोर स्टेप बैंकिंग का। जी हाँ दोस्तों, ये सुविधा उन Senior Citizen को दी जाती है जिनकी आयु 70 साल या उससे अधिक की है। और डोर स्टेप बैंकिंग में जैसे कि फंड ट्रांसफर है, चेक डिपॉजिट है या कैश डिपॉजिट है, इस तरह की फैसिलिटीज आपको घर बैठे मिल सकती हैं। आपको बैंक जाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। दोस्तों, मॉनेटरी बेनिफिट में अगला बेनिफिट है हायर रेट इंटरेस्ट। दोस्तों, आरबीआई की ये गाइडलाइंस हैं कि जितने भी Senior Citizen हैं उनको हायर रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया जाए, फिर चाहे वो उनके फिक्स डिपॉजिट हों, सेविंग अकाउंट हो या रेकरिंग डिपॉजिट्स हों। ऐसे में जो इंटरेस्ट रेट एक आम आदमी को दिया जाता है उससे ज्यादा इंटरेस्ट Senior Citizen को दिया जाता है। दोस्तों, मॉनेटरी बेनिफिट में अगला बेनिफिट है टैक्स बेनिफिट्स का। दोस्तों, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के द्वारा भी Senior Citizen को कई तरह के टैक्स बेनिफिट दिए जाते हैं, जैसे कि हायर टैक्स एग्जम्पशन दी जाती है और लोअर टैक्स रेट्स भी दिए जाते हैं। और ऐसे में Senior Citizen अपने medical bills, health insurance premium और तरह तरह की इन्वेस्टमेंट पर डिडक्शन भी क्लेम कर सकते हैं। दोस्तों, इसके बाद आता है पॉइंट पेंशन स्कीम्स का। देखिए, भारत सरकार के द्वारा Senior Citizen के लिए कई तरह की पेंशन स्कीम्स लागू की गई हैं, बनाई गई हैं, जिसका बेनिफिट केवल और केवल Senior Citizen ही उठा सकते हैं। जैसे कि senior citizen saving schemes, national pension scheme NPS और प्रधानमंत्री वय वंदना योजना। इन स्कीम्स के तहत Senior Citizen अपने पैसा इन्वेस्ट करके एक रेगुलर इनकम जनरेट कर सकते हैं, जो उनकी डेली लाइफ में उनकी मदद कर सकती है। दोस्तों, इसके बाद आता है एग्जम्पशन फ्रॉम प्रॉपर्टी टैक्स। देखिए, भारत में कई राज्यों में यदि Senior Citizen के नाम पर कोई प्रॉपर्टी है तो उन्हें प्रॉपर्टी टैक्स में भी एग्जम्पशन दी जाती है, कंसेशन दिया जाता है, ताकि Senior Citizen की फाइनेंशियल बर्डन को और कम किया जा सके। दोस्तों, मॉनेटरी बेनिफिट्स के बाद हम बात करते हैं हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में। देखिए, हेल्थ बेनिफिट्स में Senior Citizen के लिए ये सुविधा दी गई है कि जितने भी सरकारी हॉस्पिटल हैं उनमें Senior Citizen का मुफ्त इलाज होगा। और इसके अलावा जो सेमी प्राइवेट हॉस्पिटल हैं जहां पर सरकार के द्वारा कंट्रीब्यूशन दिया जाता है, तो वहां भी Senior Citizen का इलाज कंसेशनल रेट्स पे किया जाएगा, उनको डिस्काउंट दिया जाता है। दोस्तों, Senior Citizen के लिए वरिष्ठ मेडिक्लेम पॉलिसी भी दी जाती है, जिसमें Senior Citizen के दो लाख तक के एक्सपेंसेस कवर किए जाते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं टेलीफोन बेनिफिट्स के बारे में। देखिए, बीएसएनएल और एमटीएनएल के द्वारा Senior Citizen को बिल में कंसेशन दिया जाता है और एमटीएनएल में यदि Senior Citizen रिचार्ज कराते हैं तो उनको 25% का डिस्काउंट तक दिया जाता है। हालांकि आज की डेट में बीएसएनएल और एमटीएनएल को यूज करने वाले बहुत कम लोग रह गए हैं, ज्यादातर लोग मोबाइल पर शिफ्ट कर गए हैं। दोस्तों, अगला बेनिफिट जो Senior Citizen को मिलता है वो है कोर्ट हियरिंग में। दोस्तों, अगर आप Senior Citizen card होल्डर हैं तो आपको कोर्ट की डेट में भी प्रेफरेंस मिलेगी, आपकी डेट शॉर्ट लगाई जाएगी और आपके केस को भी प्रेफरेंस दी जाएगी। दोस्तों, अब जानते हैं कि Senior Citizen card के लिए आपको किन किन डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी। दोस्तों, सबसे पहले तो आपकी दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ चाहिएगी, साथ ही आपका एड्रेस प्रूफ यानी कि आइडेंटिटी प्रूफ चाहिएगा जो कि आपका आधार कार्ड होगा। मैं आपको बता दूं कि Senior Citizen का कार्ड बनाने के लिए आपको पैन कार्ड की जरूरत नहीं बनेगी, बिना पैन कार्ड के भी आप Senior Citizen card बना सकते हैं। इसके साथ ही आपको अपना एज का प्रूफ भी देना होगा कि आप 60 साल से अधिक उम्र के हैं। दोस्तों, अपनी एज का प्रूफ देने के लिए आप बर्थ सर्टिफिकेट का इस्तेमाल कर सकते हैं, अपने ड्राइविंग लाइसेंस का इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि आपका पासपोर्ट बना हुआ है तो पासपोर्ट भी आपका एक वैलिड एज प्रूफ है। अगर पैन कार्ड है तो पैन कार्ड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या अगर स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट है तो उसे भी एज का प्रूफ माना जा सकता है। दोस्तों, इसके बाद बात करते हैं कि Senior Citizen card आप अप्लाई कैसे कर सकते हैं। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि आपको किसी भी एजेंट की जरूरत नहीं है, आप खुद अपना Senior Citizen card बड़ी आसानी से अप्लाई कर सकते हैं, बनवा सकते हैं। और Senior Citizen का कार्ड आप ऑफलाइन भी बनवा सकते हैं और ऑनलाइन भी बनवा सकते हैं। अगर आप ऑनलाइन मोड का इस्तेमाल करते हैं तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि उससे आपकी दौड़ भाग बच जाएगी और केवल 10-15 मिनट में ही आपका सारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। कार्ड अप्लाई करने के बाद, सभी डॉक्यूमेंट सबमिट करने के बाद केवल 15-20 दिनों में ही आपको आपका Senior Citizen card आपके घर डिलीवर कर दिया जाएगा। दोस्तों, इसमें कई ऐसे बेनिफिट्स भी हैं जिसमें आपको Senior Citizen card की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। बिना उसके भी अगर आप अपना एज प्रूफ दिखा देंगे तो भी आपको वो बेनिफिट्स मिल जाएंगे। लेकिन मैं फिर भी आपको ये कहूँगा कि यदि आप Senior Citizen हैं तो Senior Citizen card जरूर बनवाएं और जितने भी बेनिफिट्स हैं उन्हें अवेल करने की कोशिश करें। तो दोस्तों, ये थी Senior Citizen card से रिलेटेड पूरी जानकारी, जिसमें हमने उसकी एलिजिबिलिटी के बारे में जाना और उसके बेनिफिट्स के बारे में पूरी डिटेल में डिस्कशन की। तो आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगली बारी मिलेंगे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।